बिस्मिल्ला रिख्मान रहीम, Assalamu alaikum dear students, I am Muhammad Ali from channel Friends Physics. Student chapter number 12 start करने जा रहे हम second year का, जिसका नाम है Electrostatics और उसका जो topic आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है Coolum's Law. सबसे पहले Electrostatics के समंदर में ज़रा dive कर लें, कि ये समंदर है क्या, तो students हमारे पास जितना matter है, इसके दो basic, इसके दो characteristics हैं, एक है mass और एक है charge, एक है transferable और एक है non-transferable, transferable यनि जो charge है, हम charge particles को जानते हैं, जैसे हम electron को जानते हैं with a negative characteristics और हम proton को जानते हैं with a positive characteristics, अभी तक हम इस चीज़ का जवाब नहीं जान सकें, कि what's negative and what's positive, ये charge की असल nature क्या है, हाँ, लेकिन हम इतनी observation जरूर कर चुके हैं, कि जब कोई भी body, electron gain या lose करती है, तो उसके उपर एक characteristic appear होता है, जिसे charge कहते हैं, इस charge की वज़ा से वो दूसरी charge या uncharged bodies को attract भी कर सकता है, और repel भी कर सकता है, तो हमारे लिए charges की पहचान इस हद तक ज़्यादा कारामत है, कि ये attract और repel करने की ability रखते हैं, charges की story हमें समझ कब आती है, ये समझ आती है हमें tree की कहानी से, ये जो tree की story है, एक philosophical से story है, कि एक दरख्त उसके ओपर आसमानी बिजली गिरती है, वह वाशगाफ होता है, तो उसके material में से, उसके तने में से एक resin निकलता है, एक liquid सा निकलता है, वो नीचे गिरता है और एक blob की शकल इक्तियार कर लेता है, फिर लाखों साल गुजरते हैं, तो वो reasonable resin जो है, वो बिलकुल पत्थर की तरह सक्त हो जाता है, औरिंज से कलर का, फाइरी कलर का, और उस resin को नाम दिया जाता है ember का, फिर उस ember को हम अगर silk के कपड़े के साथ rub करें, तो उस ember में different bodies को attract करने की ability पैदा हो जाती है, तो आसमानी बिजली ने हमें तारुफ दिया है बिजली का, electrostatics का, the study of charges at rest का, तो daily life में आप कितनी example देखते हैं, अक्सर आप जब कंगा करते हैं, तो आपके बालों के साथ friction की वज़ए से कंगा चार्ज हो रहाता है, और even आपके बाल भी चार्ज हो रहाते हैं, फिर अब दोबारा आप बालों को सर के उपर यूँ लेकर जाते हैं, तो बाल खड़े होते हैं, और कंगे की तरफ अट्रेक्ट होते हैं, होता क्या है, कि हम बाडि को चार्ज कर सकते हैं, और बाडि को चार्ज करने की कई मैठ़ड़, जैसे हम charging by friction कर सकते हैं, हम charging by electrostatic induction कर सकते हैं, और फिर conduction, friction और electrostatic induction पे लेट से बात करते हैं, आप कोई भी pen pencil है, उसे यूँ बालो में थोड़ा सा रब करें अब रबिंग से क्या हुआ है कि फ्रिक्शन है आपके और उस बाल पैन के दुर्मेंद बालों के दुर्मेंद तो क्या किया कि बालों से कुछ इलेक्ट्रॉंज माइग्रेट हो गए उस ball point पर, अब बालों में electrons कम हो गए, यह नहीं, बालों पर कौन सा charge आ गए positive, और pen की उपए ज़्यादा electrons, बालों के उपर positive charge आ गए और pen के उपर negative charge अब आप दुबारा करीब लेकर जाएंगे तो यह attract करेंगे, अच्छा एक और चीज़ यह तो दाग charging by friction उसी pen को आप बालों में रप करने के बाद, कुछ कागस के pieces अपने हथेली पर रखें और उनके करीब लेकर जाएंगे तो वो कागस के टुकडे जंप कर करके आपके ball pen से चिपकना शुरू हो जाएंगे ऐसा क्यूं होगा, आपने कागस के उन papers के पास लेकर जाएंगे तो what will happen कि उनके उपर भी charge induced हो जाएगा क्योंकि उसके अंदर भी positive और negative charges दोनों हैं same यही electrostatic induction का जो कानून है, यह आसमानी बिजली बनाने के काम आता है कि बादलों की रगड से जो positive और negative charges हैं वो अलग होते हैं और फिर उन positive और negative charges के दरमयान जब एक high potential की और ऐसे flow create होता है तो फिर चमकती है आसमानी बिजली अब charges को study करने के बाद Charles Coulomb जो एक French military engineer थे, उन्होंने एक बड़ा specific journal सा law दिया और वो यह कि the electrostats suppose हमारे बास दो charges हैं Q1 और एक Q2 charge और यह दोनो point charges है point charges के बारे में यह बताता चलूँ कि small amount of charges हैं जिनकी electric field किसी दूसरे charge की electric field को distort नहीं करती so small point charges उसने का कि the electrostatic force of attraction and repulsion अब attraction और repulsion आपको basic idea है कि similar charges जो है वो एक दूसरे को repel और opposite charges एक दूसरे को attract करते हैं students यह charges को positive और negative polarity जो थी Benjamin Franklin नामी एक scientist जो थी वो उन होने दी थी के एक charge positive consider कर ले और दूसरा negative तो Charles Cullum stated that the electrostatic force of attraction और repulsion यहाँ पर आजाएगी attraction और यहाँ पर आजाएगी repulsion अब याद रखे चाहेँ यह attraction है चाहेँ रपल्शन है the force is directly proportional to the product of magnitude of the charges जब word magnitude जो उड़ाता है तो it means negative को भी आप क्या consider कर लेंगे positive consider कर लेंगे फिर secondly इन charges के centers के दरम्यान जो distance r है यह electrostatic force उस distance के inverse square के proportional है दोनों के एक अठा करके लिग दाते है तो fe यह यह electrostatic force is proportional to q1 q2 by r square इस proportionality के साथ जो constant आता है that is k electrostatic constant इसे कहते है q1 q2 by r square इस k को थोड़ा सा discuss कर लेते हैं इस k की value है 1 over 4 pi epsilon 0 its value is 9 into 10 raised to power 9 newton meter square per coulomb square कुछ books में यह unit गलत लिखे हैं तो आपने यह से correction कर लेनी इस में students जो epsilon 0 है इसे बढ़ते हैं permittivity of free space के free space अपने अंदर से electric lines of forces को pass करने के कितनी permission देती इस epsilon 0 की value 8.85 10 raised to power minus 12 students इसी unit को उल्टा दे है coulomb square per newton meter squared अब यह जो k factor है students इसकी value depend करती है permit medium पर यह medium का characteristic है और इसकी value depend करती है system of units पर system of units जैसा कि 9 into 10 raised to power 9 value किन units में आ रही है m, k, s system में automatically c, j, s system में यह value जो है वो different हो जाएगी तो यहां तक हमने complete equation जो अपने साथ लेकर चलनी आगे वो f is equal to 1 over 4 pi epsilon not q1 q2 by r square है यह हमारे पास coulomb force की equation आ रहे इसकी बाद अब हम आते हैं vector form of coulomb's law पर vector form of coulomb's law यह है हमारे पास के let's say यह हमारे पास charge है q1 और यह है charge q2 अब दोनों के दरमयान repulsion है दोनों के दरमयान जो force है वो mutual force है मैं फिर word use कर रहा हूँ जो force है वो mutual है किसी एक की वज़ा से नहीं है दोनों एक दूसरे पर force exert कर तो let's say सबसे पहले तो vector की definition recall करें vector is equal to magnitude into unit vector suppose that the charge 1 is exerting force on charge 2 तो we will read it as f21 इस f21 क्यों पढ़ेंगे force on charge 2 due to q1 similarly जो q2 charge q1 पर force लगाएगा उसको हम पढ़ेंगे f12 force on charge 1 due to charge 2 यनि जिस पे force लग रही है उसका number पहले जो force लगा रहा है उसका number बाद में लिखना है so अब हम यहां पर लिख सकते हैं कि f21 vector is equal to k q1 q2 by r squared students यह हिस्सा magnitude में आ जागा और unit vector यह unit vector हम यह लिख सकते हैं r21 the unit vector in the direction of 21 इसे r21 और उपर cap लिख देता है similarly f12 vector will be equal to k q1 q2 by r squared according to vector definition ही होगा magnitude और साथ हम unit vector लिखेंगे r12 साथ cap लिख देंगे अब यह unit vector की भी definition में यहां से recall कर दूँ मैं यहां पर लिख रहा हूँ unit vector find करना हो तो आप vector को उसी के magnitude पे divide कर सकते हैं अब एक जीज़ clear होगी कि दोनों की direction opposite है तो f12 force is equal to f21 force but with a negative sign कि both forces are equal in magnitude but they are opposite in direction तो यही हमारे पास third law की form भी बन जाती है याद रखें एक charge बड़ा और दूसरा charge छोटा हो तो भी forces equal ही रहेंगे उसकी reason ही है कि mutual force है इसकी मिजाल में यह देता हूँ सूरज बहुत बड़ा है जमीन बहुत चोटी अगर सवाल किया जाए कि सूरज और जमीन में से ज़्यादा gravitational force कौन exert कर रहा है तो dawns है sun सूरज नहीं कर रहा दोनों जमीन और सूरज जो है उनके दरमियान gravitational forces equal है product of m1, m2 m1 और m2 के product के बाद force generate होगी तो इससे आगे अब हम देखेंगे effect of medium को अस्टोरेंट्स effect of medium ये है कि जब भी दो charges के दरमियान let's say यही दो charges है इनके दरमियान में कोई insulating medium add हो जाता है उस insulating medium की विरह से जो charges है उनकी field strength एक दूसरे पर जो वो exert कर रहे हैं वो पहले से कम हो जाएगी अब कम होने की वज़ा से हम actual force को उस medium factor पर कर देंगे divide अब ये जो epsilon r है जिसे relative permittivity कहते है इसकी equation है epsilon of medium यानि medium की permittivity divided by permittivity of free space हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताके epsilon r का कोई unit न रहे और हमें सिरफ एक number मिल जाए वो number जो हमें बताये कि force कितने times reduce होगी जैसे आपके पास equation है k q 1 q 2 by r square अब यहीं पर k की value किस से divide हो जाएगी epsilon r से तो हमारे पास full equation बनेगी f r is equal to 1 over 4 pi epsilon naught epsilon r q 1 q 2 over r square so do remember one thing कि जब भी कोई die electric medium insulated medium दो charges के दरम्यान आएगा तो जो magnitude of force है वो पहले से कम हो जाएगा जैसे water का जो epsilon r है वो round about 78 है it means कि अगर दो charges free space में है उसके बाद उनके दरम्यान water place किया जाएगा या उनको water में रखती आजाएगा तो जो force है वो 78 times कम हो जाएगी ठीक है तो यह हमारे पास coulomb's law की कुछ basic types है number one पे आपने इसका general formula derive करना है number two पे इसकी vector form है और number three पे उपर जो charges पे effect of medium है तो यहाँ तक था coulomb's law अगले lecture में जल्द थाजर होंगे अलावापस